नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों, स्वागत है आप सभी का GURUJI WORLD EXAM STUDY platform में। राष्ट्र हित में शिक्षा, this is Dheeraj Dwivedi from GURUJI WORLD। दोस्तों, आज के हिंदी मैराथन में हम सुपर फास्ट तरीके से कुछ क्वेश्चंस करेंगे जिनका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना पड़ेगा। ये क्वेश्चन हर चैप्टर से होंगे। हिंदी ग्रामर को पूरी तरीके से हम यहाँ पर निचोड़ेंगे और साहित्य से हम क्या करेंगे, रूबरू भी होंगे, ठीक है ना। चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन लेते हैं स्क्रीन पर। लाल मणि में कौन सा समास है? ध्यान दीजिएगा, क्वेश्चन करने के लिए आप सभी को जब भी कोई संधि कर रहे होते हैं या समास कर रहे होते हैं तो आपको हमेशा यह बात ध्यान रखनी है कि हम उस शब्द को जहां पर संधि या समास पूछा जाता है उसको ब्रेक कर लें, यानी तोड़ लें। जैसे, जैसे इस क्वेश्चन में कह रहा है लाल मणि। अब लाल मणि है या नीली मणि है, मुझे क्या मतलब है? तो मुझे ये बताना है कि भाई इसका अर्थ क्या निकलता है। मणि जो है वो कैसी है? लाल है। तो यार ये बताओ कि मणि अगर लाल है तो मणि की विशेषता है ना कि वह दोस्तों रेड है। तो विशेषता वाला समास कौन सा होता है? तो आप कहोगे सर कि जिसमें विशेषण विशेष से प्रधान हो वो ऑप्शन जाएगा सी के साथ। सिंपल सी बात है ना। बहुत उम्दा प्रश्न आता है दोस्तों, यहां पर ऑप्शन नंबर किसके साथ? सी के साथ। अच्छा, मैं अगर एक और यहां पर लिख देता वर्ड कि नील गगन में कौन सा समास है, तो नील गगन में अगर गगन कैसा है पूछा जाए तो नील गगन में भैया नीला है गगन, तो हमारा भी कहां पर चला जाता? सी के साथ चला जाता। कोई डाउट नहीं होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर सेकेंड, चैप्टर सारे मिलेंगे, बेहतरीन तरीके से सारे क्वेश्चंस आपको ट्रेंड करवाने हैं, उखाड़ डालने हैं। क्वेश्चन नंबर सेकेंड, जवाब दीजिएगा फटाफट। तोता डाली पर बैठा है, इस वाक्य में कौन सा कारक है? तो ध्यान दीजिएगा कि अगर क्वेश्चन में पर आता है, देखिए हिंदी में अगर हम कारक की बात करें तो आप ये कहते हो कि हिंदी में कारक को प्रमुखता आठ भागों में क्या बांटा गया है, आप सभी जानते हो। लेकिन अगर मैं बात करूं कि भाई मैं और पर, ध्यान दीजिए मैं और पर, ये ऐसे दो शब्द अगर आ जाते हैं कारक में तो वो हमेशा अधिकरण कारक का ऑप्शंस राइट होता है। यानी कुर्सी पर मास्टर साहब बैठे हैं या गुरुजी कुर्सी पर बैठे हैं, तोता डाली पर बैठा है, है ना, मैं मेज पर बैठा हूं, तो यहां पर सारी चीजें अधिकरण कारक के साथ जा रही हैं। ऑप्शन नंबर सी के साथ लॉक हो जाएगा। बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर थर्ड पर। देखिए एक एक क्वेश्चन अच्छे तरीके से समझो कि कौन से चैप्टर से है। अब सारे क्वेश्चंस में अगर हमने ऊपर दो क्वेश्चन लिए हैं, यानी पहला दूसरा क्वेश्चन लिया है, उसमें हमने ये देखा कि एक समास का था, दूसरा कारक से था और तीसरा हमारा है सर्वनाम से। तो यहां से तीन क्वेश्चन बनेंगे। सर्वनाम क्या होता है? तो सर्वनाम वो होता है जो नाउन की जगह पर, यानी प्लेस ऑफ नाउन, यानी नाउन की जगह पर यूज होता है। सर्वनाम कितने प्रकार के होते हैं? तो सर्वनाम प्रमुख छह प्रकार का होता है, ये भी एग्जाम में कई बार पूछा गया है। लेकिन जब हमसे पूछा जाए कि ये हम, याद रखिएगा, जब हमसे पूछा जाए कि मैं और हम किसमें आता है, तो यह दोस्तों पुरुषवाचक सर्वनाम में आता है। पुरुषवाचक सर्वनाम में मैं, हम, अन्य अन्य तत्व, सारी चीजें आपको याद रखनी है कि मैं अगर आ जाए, हम आ जाए, उसको आ जाए, तू आ जाए, तुम आ जाओ, है ना, ये सारी चीजें हैं पुरुषवाचक में। पुरुषवाचक का आप जब पूरी तरीके से व्याख्यात्मक पढ़ोगे कि कितने भागों में बांटा गया है तो उसमें सारी चीजें मिल जाएंगी। तो फिलहाल ऑप्शन नंबर जाएगा बी के साथ। आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर फोर वर्णमाला से। चौथा क्वेश्चन, चौथा चैप्टर, बड़ा ध्यान से देखिएगा। चौथा क्या कह रहा है आपसे, कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा टा वर्ग का नहीं है। यानी हम जानते हैं कि टा वर्ग जो होता है वो मूर्धा वाला होता है, यानी मूर्धन्य से रिलेट करेगा। और टा के साथ आप सभी जानते हो कि ठा होता है, टा के साथ ठा डा, भाई सिंपल सी बात हम ये कहेंगे कि भाई मूर्धा में पांचों तत्व होंगे, लेकिन हमें ये बताना है कौन सा नहीं है, टा ठा डा ढा, है ना। लेकिन ऑप्शन डी है ना, ये भी हमारा लास्ट में आता है पंचमाक्षर में, लेकिन ये जो आता है ये का वर्ग में आता है और ये हमारा है कंठ, है ना। तो सिंपल सी बात है, डी के साथ जाएगा। क्वेश्चन नंबर फाइव, आग का आईना। Question number five, chapter number five समझ लो, यानी हिंदी के साहित्य से क्वेश्चन लिया है। आग का आईना किस लेखक द्वारा रचित रचना है, जरा जवाब दीजिएगा। तो याद रखिएगा ये क्वेश्चन आपके लिए थोड़ा सा नया रहेगा। तो सुनिए इस क्वेश्चन का आंसर ऑप्शन नंबर किसके साथ, सी के साथ चला जाएगा। आग का आईना केदारनाथ अग्रवाल द्वारा रचित रचना है, जो पिछले ही साल एग्जाम में पूछा गया प्रश्न है, इसलिए यह क्वेश्चन एग्जाम में बार-बार ट्रेंड होंगे। इस क्वेश्चन को स्टार बना के जरूर लिख लीजिएगा, क्योंकि ऐसा यही क्वेश्चन है जो आप भूल सकते हैं। आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर सिक्स, तुम कब आओगे, इस वाक्य में उचित विराम का प्रयोग करिएगा। तुम कब आओगे, तो मैं कहूंगा यार क्या पूर्ण विराम हो सकता है? बोले सर हो सकता है। प्रश्नवाचक हो सकता है? तो सर बोले पूर्ण विराम से अच्छा तो प्रश्नवाचक है, क्योंकि जब भी हम कहते हैं कहाँ की बात करें, जब भी हम कहते हैं कौन की बात करें, जब भी हम कहें कौन है, कब है, कहाँ है, यानी दरवाजे पर कौन आया है, मैंने प्रश्न किया, तुम कहाँ जा रहे हो, मैंने प्रश्न किया, तुम कब आ रहे हो, तुम कब जा रहे हो, मैंने कहा प्रश्न है, तो यहाँ पर ऑप्शन हमारा बी के साथ लॉक हो जाएगा। बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर सेवन पर। सेवन कह रहा है वह एक सप्ताह बाद आया। अब ये क्वेश्चन थोड़ा सा कठिन है। वह एक सप्ताह बाद आया, इस वाक्य में कौन सा शब्द क्रिया विशेषण है? तो पहली बात तो याद रखो कि क्रिया क्या है। क्रिया सर आपके वर्क को इंडिकेट करती है। क्रिया विशेषण क्या है? पहली बात तो आपको विशेषण जानना पड़ेगा। विशेषण वो होता है जो नाउन या प्रोनाउन यानी संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताए। लेकिन क्रिया विशेषण क्या होता है?
जो क्रिया की विशेषता बताए वो हमारा क्रिया विशेषण। लेकिन अगर हम बात करें तो सप्ताह हमारा काल क्रिया विशेषण हो जाता, कालवाचक क्रिया विशेषण, लेकिन एक्चुअल में सप्ताह तो है नहीं, तो हमारा यहाँ पर क्या हो जाएगा, सप्ताह से संबंधित ऑप्शन सी हो जाएगा, बाद हमारा राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि वो क्रिया के पहले आया है। क्वेश्चन नंबर एट, पुल्लिंग शब्द का चयन कीजिएगा। ये तो बहुत सिंपल क्वेश्चन है, लेकिन गलत आप जरूर करोगे। बहुत सारे बच्चे सही भी करेंगे और गलत भी बहुत सारे बच्चे, नब्बे परसेंट बच्चे गलत करेंगे। बोले सर कैसे? ध्यान दीजिएगा, जब मूर्खा की बात करें तो हम ये कहते हैं मूर्ख का स्त्रीलिंग मूर्खा होता है, तो ये तो स्त्रीलिंग हो गया, ये आंसर हमारा नहीं होगा, मूर्ख हमारा पुल्लिंग होता है। विदुषी हमारा विद्वान का क्या होता है, ये भी विद्वान का क्या होता है, स्त्रीलिंग होता है, तो मतलब ये भी स्त्रीलिंग है, ये भी आंसर नहीं क्योंकि हमसे पूछा है पुल्लिंग। अब याचिका, जब आप किसी कोर्ट में याचिका दाखिल करते हो तो वो याचिका कैसी हो जाती है, या तो मान्य हो जाती है या तो खारिज हो जाती है। तो याचिका हो जाती है या हो जाता है, तो आप कहोगे सर फीमेल वॉइस निकालना, ये भी आपका स्त्रीलिंग है, लेकिन ऑप्शन सी हमारा जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। बहुत सारे बच्चों के मन में ये होगा कि सर उड़द तो मैं हमेशा जो है स्त्रीलिंग में यूज करता हूं। बोले सर कैसे, मैं आपको बता देता हूं। यहां पर आप ऐसे यूज करते हो कि उड़द की दाल, है ना, जब दाल लगा देते हो तो आप उड़द को स्त्रीलिंग बना देते हो, क्योंकि दाल तो यार सिंपल सी है, दाल किसकी है, बोले सर उड़द की है। तो आप यार एक चीज समझो, आप मार्केट से जब खरीदोगे तो आप क्या कहोगे, अरे सर उड़द दे दो, है ना, उड़द आपके अच्छे हैं, उड़द बहुत गंदे हैं, कभी भी उड़द अच्छी नहीं बोला जाता है। अगर आपके यहाँ स्थानीय भाषा में बोला जाता, क्षेत्रीय भाषा में बोला जाता तो एनसीईआरटी के मुताबिक वो गलत है, इसलिए आप पुल्लिंग की बात करेंगे, ऑप्शन सी चला जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन, वसंत के मौसम में पीले फूल खिलते हैं, प्रस्तुत वाक्य में विशेषण कौन सा है? तो आपको मैं बताना चाहता हूं कि विशेषण क्या होता है, जो किसी विशेषता का वर्णन करे, यानी जो किसी नाउन बोले तो संज्ञा, प्रोनाउन बोले तो सर्वनाम। नाउन का प्रोनाउन का मतलब है कि संज्ञा सर्वनाम की विशेषता बताए, उसे हम विशेषण कहते हैं। और यहां पर फूल कैसे हैं? फूल दोस्तों पीले हैं, तो मुझे ये बताओ पीले फूल हैं तो हमारा यार फूल होगा या पीले होंगे? तो हम ये कहेंगे सर फूल कैसे हैं, तो ये पीले हैं, तो मतलब यहाँ पर ये एडजेक्टिव यानी यहाँ पर विशेषण हो जाएगा। इस क्वेश्चन का राइट आंसर डी के साथ। अच्छा, मैं अगर केवल यही क्वेश्चन इसको काट के मैं यहाँ पर लिख देता कि ये बताओ कि लाल फूल में कौन सा विशेषण है, तो आप कहोगे सर लाल विशेषण है या पीला विशेषण है, नीला गधा, काला गधा, है ना। तो इस तरीके से जब हम चीजों की विशेषता बताते हैं तो वो हमारा विशेषण होता है। क्वेश्चन नंबर टेन, वह काम बहुत अच्छे ढंग से करता है। वाक्य का काल पहचानिए। सभी बहनें सभी भाई सब्सक्राइब कर लें GURUJI WORLD, क्योंकि आपके लिए बेहतरीन क्वेश्चंस की श्रृंखला रात्रि आठ बजे हमेशा की तरह मिलती है। इसलिए वीडियो एंजॉय करें। रिकॉर्डेड वीडियोस, लाइव वीडियोस सभी प्रोवाइड होती है, बस वॉच करते रहिए, कोई भी कंसंट्रेशन भंग नहीं करेगा। ईमानदारी से पढ़िए साहब। वह काम बहुत अच्छे ढंग से करता है, इस वाक्य में काल पहचानिए, तो इसमें काल हमारा ऑप्शन नंबर किसके, डी के साथ, क्योंकि अच्छे ढंग से करता है। सामान्य वर्तमान, हम प्रेजेंट में हम कहते हैं सर कोई वर्क कर रहा होता है तो हम कहते हैं यहाँ पर प्रेजेंट की बात करेंगे, हमसे कुछ भी यहाँ पर कहीं ना कहीं वर्तमान काल का कोई ऑप्शन अदर नहीं है, इसलिए हम ऑप्शन नंबर डी लगाएँगे। आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर इलेवन, कुर्सी पर मास्टर जी बैठे हैं। अभी मैंने ऊपर कारक वाले में यही वाला क्वेश्चन रिपीट करा था, यानी एग्जाम्पल के तौर पर। हमें यह बताओ ग्यारह नंबर में आंसर क्या होगा। मैंने आपसे वहां पर बताया था कि तोता डाली पर बैठा है, तो यार पर आया था वहां भी और यहां भी पर आया है। और मैंने ये भी बताया था कि ऐसे शब्द जो लोपित होते हैं, जहां पर पर आता है, जहां में आता है, वहां अधिकरण कारक होगा कि नहीं होगा। बोले सर बिल्कुल होगा। तो हमने कहा डी में ऑप्शन लगा दें, डी ऑप्शन को लॉक कर दें, तो क्या कोई गलती है या कोई दिक्कत है या कोई परेशानी? बोले सर नहीं है। तो आंसर बढ़ेंगे, यानी क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पे चलेंगे। ब्रह्मास्त्र का सही संधि विच्छेद क्या है? बहुत उम्दा प्रश्न है, इस क्वेश्चन को काफी बच्चे गलत करते हैं। देखिए ब्रह्मास्त्र में ऑप्शन ए और बी और डी में बहुत बच्चे कंफ्यूज होते हैं। कई बच्चों को तो ये लगने लगता है कि ब्रह्मास्त्र में जो हमारा है विसर्ग वाला आ जाएगा। अगर विसर्ग आप सुन रहे हैं या लगा रहे हैं, सोच रहे हैं तो गलत है। अब ऑप्शन नंबर ए और बी की बात कर लेते हैं, तो इसलिए इस क्वेश्चन को बड़ा ध्यान से समझिएगा। ब्रह्मास्त्र में ब्रह्म ही तो रखेंगे हम, डबल डंडा कहां से ले आएंगे, तो इसलिए यह भी कट जाएगा। तो इसलिए ऑप्शन हमारा किसके साथ चला जाएगा, बारह का जो ऑप्शन जाएगा किसके साथ, ए के साथ चला जाएगा, हमारा ए लॉक हो जाएगा। बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर तेरह, निम्नलिखित में से ऊन तत्सम रूप है। ऊन का तत्सम रूप क्या होगा? अच्छा ऊन है गाइस, ऊन, ऊन का तत्सम रूप कहीं ना कहीं इसमें से होगा। अब ये कहोगे कि ऊन को हम क्या बोलते हैं, ऊन को हम अशुद्ध भाषा में तद्भव बोलेंगे, और इस तत्सम की बात करें तो ये ऊन हो जाएगा। इससे हमारा ये मतलब है कि ये तीनों ऑप्शन गलत हैं, तो आंसर क्या जाएगा, डी के साथ चला जाएगा। क्वेश्चन नंबर चौदह, सत्याग्रह का सही संधि विच्छेद क्या है, जरा जवाब दीजिएगा। और फिर इसके बाद लेते हैं एक साहित्य से क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौदह करिए पहले। सत्याग्रह का सही संधि विच्छेद क्या होगा? तो सत्य धन आग्रह बच्चा बच्चा जानता है, इसलिए ऑप्शन क्या हो जाएगा, हम डी को लॉक करेंगे, डी हमारा राइट हो जाएगा। बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर पंद्रह, पंद्रह नंबर, पंद्रह नंबर और चौदह नंबर में थोड़ा सा संबंध है, पंद्रह नंबर और चौदह नंबर में थोड़ा सा संबंध है। अब आप समझ गए होंगे क्या संबंध है, वही दोस्तों पंद्रह नंबर का आंसर होगा।
ध्यान लगाओ क्या है, इतिहास में है दोस्तों, इतिहास में है, जरा जवाब दीजिएगा। हिंदी नवजीवन के संपादक कौन थे? तो मैंने ऊपर अभी बताया है कि ये बताओ कि सत्याग्रह जो है ना साहब, ये सत्याग्रह किसने किया था? आप कहोगे सर गांधी जी से संबंधित है, तो हमारा ऑप्शन नंबर सी के साथ चला जाएगा। भले ही और लोग शामिल हों, लेकिन सत्याग्रह जब भी एक शब्द आता है दिमाग में तो सबसे पहले गांधी जी का नाम आता है। ऑप्शन नंबर हमारा क्या हो जाएगा? हिंदी नवजीवन के संपादक कौन थे? गांधी जी। हरिजन पत्रिका के संपादक कौन थे? गांधी जी। यंग इंडिया के संपादक, यंग टुडे की बात करें तो कौन थे? गांधी जी। आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर सोलह, निम्नलिखित में से रिजु का विलोम शब्द क्या होगा? रिजु का विलोम शब्द गाइस क्या होगा? तो हम आपसे यही कहेंगे कि रिजु होता है ना, इसमें आपको हमेशा याद रखना है कि यह क्वेश्चन आज के एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से हंड्रेड से भी ज़्यादा बार छोटे बड़े एग्जामों में पूछा गया विलोम शब्द है, इसलिए आपको याद रखना है कि रिजु का होता है वक्र के साथ। हर बहन हर भाई वीडियो को ईमानदारी से लाइक करें, अपना प्यारा सा कमेंट जरूर, कोई भी वीडियो में समस्या हो तो कमेंट जरूर करते रहें, क्योंकि देखिए हमारा प्यार और आपका प्यार कहीं ना कहीं ये दर्शाता है कि और जो बच्चे आते हैं या कोई टीचर विजिट करता है वीडियोस पर तो वो ये देखता है कि बच्चे किस कैटेगरी के हैं, बच्चे का तरीका क्या है पढ़ने का, बच्चे जो कमेंट करते हैं वो किस लेवल के हैं, या उन आप सिंपल सी बात समझो कि जो बच्चे कमेंट करते हैं ना, तो कोई टीचर भी विजिट करेगा वीडियोस पर तो वो आपके कहीं ना कहीं आपको परख लेगा कि आपकी भाषा शैली, आपका चरित्र, आपका सब कुछ दोस्तों, क्योंकि शब्द ही आपके इंपॉर्टेंट होते हैं। सब्सक्राइब करें GURUJI WORLD, ऑप्शन डी हमारा लाइक हो यहाँ पर राइट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सत्रह, भरपेट में कौन सा समास है? तो आपको मैं बता देना चाहता हूं कि जब भी कोई समास आप करिए तो उसको ब्रेक कर लो, यानी हम कह सकते हैं कि भर पेट, पेट को अगर हम आगे देखें तो ये क्या लगा है, ये लगा है उपसर्ग लगा है। अगर उपसर्ग लगा है तो हम कहते हैं कि हर उपसर्ग वाला जो समास होता है वो ऑप्शन नंबर बी के साथ चला जाएगा, यानी हर उपसर्ग का समास बी अव्ययी होगा, जिसका पहला पद क्या होता है, प्रथम पद प्रधान वाला हमारा समास कौन सा होता है, अव्ययी भाव। आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर अठारह, रस का अनेकार्थी नहीं है। अब ध्यान दीजिएगा ये क्वेश्चन थोड़ा सा अलग आ गया था पिछली बार। तो रस का अगर देखा जाए तो रस में अर्क निकलता है, है ना। रस को एक भाषा में ठप भी कहा जाता है, रस में सत्व भी है, यानी ये सभी क्या है, अनेकार्थी हैं। लेकिन रस की बात करें, बादल हमारा नहीं है तो आंसर जाएगा डी के साथ, है ना। जब भी बादल की बात करें, देखो जलज क्या होता है, जलज पंकज नीरज, ये कमल के पर्यायवाची है, लास्ट में अगर जा आ जाए। और अगर हम बात करें जलध की बात करें तो लास्ट में हमारा अगर धा आता है तो समुद्र हो जाता है। अगर मैं इसी जलद को यहां पर जलद बना देता हूं, लास्ट में अगर दा आता है तो यह बादल हो जाता है। जलद पंकद नीरद बादल, जलद पंकद नीरद धीरज धीरद तो यहां पर हो जाएगा समुद्र। जलज पंकज नीरज धीरज तो क्या हो जाएगा, कमल हो जाएगा। तो यहां पर सारी चीजों को आपको समझना है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस कई बार एग्जाम में ट्रेंड किया हुआ क्वेश्चन है। बीती विभावरी जागरी अंबर पनघट में डुबो रही तारा ऊषा नागरी, तारा घट ऊषा नागरी। यहां पर आपको अलंकार बताना है, जरा जवाब दीजिएगा, आंसर क्या हो सकता है, क्या बात है।
तो दोस्तों फटाफट आंसर दीजिएगा, इस क्वेश्चन में आंसर क्या होगा बताइए। हम आपसे उम्मीद करेंगे इस क्वेश्चन को आप लॉक कर दे, कर देंगे। यहां पर देखिएगा, अंबर पनघट में डुबो रही तारा घट ऊषा नागरी। तो यहाँ क्या है, क्योंकि यहाँ अंबर पनघट तारा घट एवं ऊषा नागरी को उपमेय में उपमान माना गया है, इसलिए कहीं जब उपमेय की बात आती है, उपमान की बात आती है, तो हम वहाँ पर क्या लगाते हैं, रूपक लगाते हैं। अब ये रूपक ना समझ में आ रहा हो तो आपको मुझे यहाँ पर यहाँ पर यकीनन के तौर पर अगर वो वीडियो आप देख लेंगे ना, अलंकार वाली दस मिनट की वीडियो है, अभी मुझे ज़्यादा समय नहीं, दो महीने हुए डाला हुआ वीडियो है, और यूट्यूब पर पहली बार ऐसा वीडियो आया है जो इतनी ज़्यादा बार देखा गया है, यानी मिलियंस में देखा गया है। तो आपको क्या सर्च करना है, अलंकार, मतलब देखते ही खना आप जो है एग्जाम में टिक लगा दोगे। अलंकार गुरुजी वर्ड ट्रिक, ऐसे आप सर्च करोगे ना, जैसे सॉन्ग सर्च करते हो यूट्यूब में, अलंकार गुरुजी वर्ड ट्रिक जैसे ही सर्च करोगे तो पहली वीडियो आ जाएगी, उसको देख लेना, मजा आ जाएगा दोस्तों। यहां पर ऑप्शन बी हो जाएगा। बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी पर। ट्वेंटी देखिए, चलो जवाब दो फटाफट, क्या बात है। तो दोस्तों अगर बात करें इस क्वेश्चन में, यहां पर अगर हम बात करें इस क्वेश्चन में तो बताइएगा जयशंकर प्रसाद का कौन सा उपन्यास इनमें से है, तो मानस का हंस। अच्छा कोई मुझे ये बताएगा सर, मानस का हंस, मानस का हंस किसकी रचना है? तो मानस का हंस जो है ना, ये दोस्तों अमृतलाल नागर की है। अमृतलाल, इसका स्क्रीनशॉट ले लेना, थोड़ा सा मार्कर नहीं चल रहा है, आ, आप ये ना समझें कि मैं लिख नहीं पा रहा हूँ, मार्कर नहीं चल रहा है, कोई बात नहीं, भावनाओं को समझिएगा, है ना। तो यहां पर अगर हम बात करें, देखिए अगला क्वेश्चन आता है कि चित्रलेखा किसकी रचना है, चित्रलेखा किसकी जो है रचना है। तो सबसे पहले मैं चारों रचनाओं को देख लेना है, तो वहीं पर क्या हो जाएगा, क्लियर हो जाएगा। तो यहां पर यह है जो राइट आंसर जाएगा भगवती चरण वर्मा, ठीक है। और ये हमें जो है डी ऑप्शन जो दिख रहा है ना, निर्मला, हर बच्चा बच्चा जानता होगा निर्मला किसकी रचना है, तो प्रेमचंद्र की है। तो यार मुझे तीन ऑप्शन में जब मैंने देखा तो यहाँ पर हमें जयशंकर प्रसाद का कोई ऑप्शन नहीं मिला, लेकिन जयशंकर प्रसाद की जो रचना है वो दोस्तों उपन्यास कहा जा सकता है तितली, इसलिए इस क्वेश्चन का आंसर जाएगा सी। और बाद बाकी वन टू और फोर ये आपके एक्स्ट्रा में नॉलेज है। फटाफट यहाँ पर इस चीज को आप जरूर देखिएगा। बहुत अच्छे गाइस, मजा आ गया। इन बीस प्रश्नों में आपको हमने बेहतरीन तरीके से सब कुछ सिखाने की कोशिश करी है। हम आज बीस प्रश्न ही करेंगे, लेकिन आज होमवर्क में आपके लिए एक क्वेश्चन देते हैं। आज के लिए आपका एक क्वेश्चन है दोस्तों, ये बताइएगा, आपको बताना है फटाफट, गूगल में सर्च करके बताना है। क्या बताना है कि रामधारी सिंह दिनकर सर्वश्रेष्ठ रचना कौन सी है जिस पर उनको पुरस्कार मिला है, वो वाली रचना बताइएगा और उसके बारे में डिटेल जितनी आती है आपको लिखना है। रामधारी सिंह दिनकर की कितनी रचनाएं हैं जो एग्जाम में पूछी जाती हैं वो भी लिखनी है। इससे क्या होता है, हमारा माइंड ज़्यादा वर्क करता है और हम चीज़ों को सोचते हैं, लिखते हैं, तो हम ये कह सकते हैं कि सारी चीज़ें हमारी क्या होती हैं, हमारी क्या होती हैं, बिल्कुल लय में रहती हैं। लाइक करने के लिए, सब्सक्राइब करने के लिए GURUJI WORLD EXAM STUDY परिवार को आपका दिल से धन्यवाद करते हैं। आप ऐसे ही मुस्कुराते रहिएगा और अपने शरीर को स्वस्थ रखिएगा। हम उम्मीद करेंगे कि आप हमेशा वीडियो को वॉच करते रहेंगे। जब तक हम, हम हैं तब तक हम पढ़ाते रहेंगे और जब तक आप हैं तब तक आप पढ़ते रहेंगे। Love you guys, thanks for watching video GURUJI WORLD। Vande Mataram, इंकलाब जिंदाबाद।